आत्मा का दो एड्रेस, एक टेम्पररी एक परमानेंट। टेम्पररी आज हम फीमेल के रूप में यहाँ पे रिसाइड करती हूँ फोरहेड में। अगर बाई चांस मैंने मृत्यु को पा लिया, फिर दूसरा जन्म लिया, तो मैं मेल का फोरहेड यूज़ करूँगी। तो जिस रूप में होंगी मेल फीमेल, उस रूप में ये मेरा टेम्पररी एड्रेस है। परमानेंट एड्रेस मेरा कहाँ है? जिसको हम शिवलोक शांति धाम कहते हैं, परम धाम निराकारी वर्ल्ड कहते हैं। उस दुनिया में इसलिए लोगों को कुछ भी प्रॉब्लम होता है, सब देवी देवताएं भगवान यहाँ रहते, लेकिन मैं क्या कहता हूँ कि भगवान ऊपर की ओर है, ऊपर देखते हैं। क्या है? क्योंकि मैं ऊपर की ही दुनिया में मेरा परमानेंट हाउस है, मैं यहाँ रोल प्ले करने आई हूँ, रोल हो जाएगा तो मैं फिर चली जाऊँगी। तो परमानेंट एड्रेस मेरा सोल वर्ल्ड है, जहाँ पे परमात्मा मेरे माता पिता है। तीसरा हम देखते हैं कि परमात्मा के लिए कहते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म में भरते हैं क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन होता है किसी का ग्रेजुएट, किसी का पीजी, इंजीनियरिंग, एमटेक, बीटेक इत्यादि। तो वैसे ही आत्मा का भी क्वालिफिकेशन है सेवन वैल्यूज़। वो सेवन वैल्यूज़ क्या क्या है तो वो हम जाने। आत्मा शांति, सुख, प्रेम, आनंद, ज्ञान, शक्ति, प्रकाश, इसकी स्वरूप है सेवन। और हम लोग यही चाहते हैं लाइफ में, भगवान से ही यही डिमांड मांगते हैं। तो ये हम लोग का क्वालिफिकेशन है। तो परमात्मा का क्वालिफिकेशन है वो सागर की तरह है, ocean of knowledge, ocean of power, ocean of peace. लेकिन हम लोग एक क्वालिटीज मेरे अंदर में थोड़ी थोड़ी है, सबके अंदर है। तो इस विधि से एक क्वालिफिकेशन है ऑक्यूपेशन। आत्मा ऑक्यूपेशन माना मैं एक्टर हूँ, मेरा क्या अभी रोल है, मैं एक्टिंग कर रही हूँ। आज ये पांच तत्व का शरीर लेके आज मैं फलाना नेम से यहाँ रोल प्ले कर रही हूँ। कोई भी एक्टर को जो भी रोल मिलता है उसमें वो अच्छा करना चाहता है। उसी विधि से यहाँ भी मैं भी आत्मा, चाहे किसी को राम का रोल मिले या रावण को, उसको बेस्ट वे में प्ले करना चाहता है। तो उसी विधि से हमको भी इस वर्ल्ड ड्रामा में अच्छा रोल प्ले करना है, क्योंकि मैं भी इस वर्ल्ड ड्रामा का यूनिक एक्टर हूँ।
परमात्मा जो है वो उनका जो है क्वालिफिकेशन सागर है, दाता है, भंडार है। उनका भी घर परम धाम है। यहाँ टेम्पररी आते हैं वर्ल्ड को चेंज करने के लिए, पीस स्थापन करने के लिए। तो इस विधि से ये सब, ये पांच हम लोग एप्लीकेशन फॉर्म में भरते हैं, वो हम सबसे मिलता जुलता है, आत्मा के लिए भी परमात्मा के लिए भी। तो जैसे एक छोटी सी कहानी सुनाते हैं, जैसे कहते हैं ना भगवान के लिए कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, किससे माने? तो कहने का मतलब जैसे हमारी पांच उंगलियां हैं, पांच उंगलियों का अलग अलग फंक्शन है। एक बार उंगलियों की सभा लगी तो छोटी वाली उंगली कह रही थी, वाओ मैं सबसे बड़ा हूँ। कितना बड़ा हूँ? मैं इतना बड़ा हूँ कि कृष्ण भगवान ने सुदर्शन चक्र चला के, इस उंगली के लिए कहावत है कि कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाया, गोवर्धन पर्वत इसी उंगली से उठाया था और सब लोगों को सेव किया।
हम्म, इसी से उठाया बराबर।
उसी विधि से छोटा है पर काम का तो है, अगर एक उंगली नहीं रहेगी तो हम विकलांग में गिनती होंगे। उसी विधि से एक चुप हो गया, बड़ा कह बोले कहाँ, बस उस समय कृष्ण जी का साथ जब उंगली उठाए थे तो उस समय तुम बड़ा था, बट अभी तो आपका कोई पोस्ट नहीं है, पोजीशन नहीं है, अभी कोई यूटिलाइजेशन नहीं है, आप शांत बैठ जाओ। तो आज दुनिया में कौन बैठेगा शांत? दूसरी उंगली खड़ी हो गई, वो कहने लगी मैं बड़ी मैं बड़ी। तो ये कहने लगा तू कहाँ बड़ा? तो बोला देखो जब भी शुभ काम होता है तो मुझे ही तिलक लगाने के लिए आगे बढ़ाती और कभी भी अंगूठी पहनाना है तो शुभ काम में मुझे ही इसी उंगली की पूजा होती है। तो इस विधि से मैं बड़ा हूँ। तो बोला बस दो चार बार तेरा यूज़ हो गया, इतना तुमको अभिमान, फिर तुम शांत रहो। तो ये शांत हो गया। फिर एक कहने लगा मैं बड़ा मैं बड़ा मैं बड़ा। तो क्या हुआ? तो सब ने मिलके ए भी मिल गए, ए भी मिल गए। बोला कैसे बड़ा? तो बोला मैं इसलिए बड़ा हूँ कि सब उंगलियों से बड़ा हूँ। तो घर में भी कई बार ऐसे व्यक्ति होते हैं, बुजुर्ग लोग, तो घर का भी सेफ्टी होता है और उनका आशीर्वाद हम पर भी बरसता रहता है। इसलिए बड़े हैं तो बड़े का तो सम्मान होना ही चाहिए, क्योंकि वो भगवान के समान, देवताओं के समान हम सबको आशीर्वाद देते रहेंगे। इसका अलग ही पहचान है। फिर ए उंगली आने लग गया, बस बूढ़ा होता है तब यूज़ होता है, चलो जाने दो, शांत हो गया। अब इसको कह, एक कहने लगा मैं बड़ा मैं बड़ा। तो बोला कैसे बड़ा? तो बोला इसलिए मैं बड़ा कि इसी उंगली में स्कूल में भी बच्चे जब शोर करते तो कहते टीचर आ रही, तो इशारा देने में काम आ रहा है ना। धर्म पिताओं ने भी कहा गॉड इज लाइट, ऊपर की ओर इशारा किया। तो डॉक्टर के पास भी जाए हॉस्पिटल में तो सिस्टर कहती डॉक्टर इनसाइड है।
तो इशारा देने में काम आता है, इसलिए इसका भी महत्व है। उसी विधि से शरीर, ये अंगूठा है, ये फिर कहने लगा, इस सबको कमी बता दिया तो शांत हो गया। फिर इसको ये बताने लगा मैं बड़ा मैं बड़ा, तो चारों आके मिलके इसको दबोचा, और तो कैसे बड़ा? अरे मैं जो चाहे वो कर सकता हूँ, मैं चाहे करोड़पति को रोडपति बना दो, रोडपति को करोड़पति बना दो। जिसको गरीब से साहूकार, साहूकार से गरीब बनाना, अंगूठा छाप का आज भी वैल्यू है। भले लोग एजुकेटेड क्वालिफाइड हो गए, बट आज कई जगह प्रिंट फिंगर मांगते रखते। तो देखिए पांचों उंगलियां मिली तो देखिए हाथ बन गया। अगर एक भी उंगली अगर ना हो तो देखिए कितना मुश्किल होता है, वो लोड पड़ता है। उसी विधि ये भगवान का यूनिक वर्ल्ड ड्रामा है। अलग अलग संस्कार के, अलग अलग नेचर के, अलग अलग स्वभाव के लोग मिलेंगे और सबके साथ हमको तालमेल करके, एडजस्ट करके, मोल्ड होके, कॉपरेट होकर के जब हम घर को भी चलाएंगे तो घर भी मेरा सुख शांति में ही होगा, लड़ाई तनाव मुक्त होगा और साथ साथ में घर में सुख शांति छाएगा। चाहे ऑफिस में हो, चाहे बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन में हो, ऑर्गेनाइजेशन में हो, तो सब में प्लस एंड माइनस है। तो पॉजिटिविटी को देखें, नेगेटिविटी को डिलीट करते जाए, उसको डोंट केयर करें, क्योंकि केयर करने से पॉजिटिव में थोड़ा डिफॉल्ट आ जाएगा। इसलिए नेगेटिविटी को देखना ही नहीं है। हर चीज़ का प्लस एंड माइनस है, लेकिन पॉजिटिव को हम यूटिलाइज करें। इस विधि से अब हम चले दो मिनट का मेडिटेशन करते हैं। सब बातों से परे हम अपने मन बुद्धि को चारों ओर की बातों से फ्री कर, सब कार्य व्यवहार से फ्री होकर अपने आप को देखें। दोनों आईब्रो के बीच में पॉइंट ऑफ लाइट आत्मा चमक रही हूँ। मैं इस बॉडी की ऑपरेटर हूँ। मुझ में सारे पावर्स हैं, इतनी पावर्स हैं कि दुनिया के हर कार्य में कर सकती हूँ। एवरीथिंग इज पॉसिबल. अब कुछ पल के लिए मैं अपने आप को मन बुद्धि से यहाँ से जुबली पार्क चले गए। वो स्टैचू के सामने हम उतरे, धीरे धीरे घास में चल रहे हैं, पानी की फुव्वारे हैं, कितने सुंदर सुंदर सीजनल फ्लावर्स हैं, कितना पीसफुल एटमॉस्फेयर है।
कितना शांति है। पानी के फुवारे के नीचे कितनी शीतलता महसूस हो रही है। मेरा मन भी शांत और शीतल हो रहा है। धीरे धीरे गुलाबों का पौधा है, वैरायटीज गुलाब है। ऐसे दुनिया भी फूलों का बगीचा है। जैसे गुलाब सबको प्यारा लगता है, वैसे मैं भी भगवान की बगीचे की गुलाब हूँ। मैं भगवान की बगीचे की रूहे गुलाब हूँ। मैं भगवान की बगीचे की रूहे गुलाब हूँ। अब अपने आप को ले आइए अपने अपने घर में और अपने आप को उसी चेयर में सेट कीजिए जहाँ से आपने सफ़र स्टार्ट किया था, और अपने फोरहेड में लोकेट हो जाइए। अब मैं धीरे धीरे अपनी सेंस ऑर्गन्स के थ्रू कार्य करने के लिए एक्टिवेट हो रही हूँ। मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। सेंस ऑर्गन्स से कार्य करने वाली मैं एक चैतन्य शक्ति हूँ। फुल बॉडी सिस्टम को ऑपरेट करने वाली मैं पावरफुल ऑपरेटर हूँ। मैं एक पावरफुल सोल हूँ। शांति,
ओम शांति।
ओम शांति,
तो दीदी आज दूसरे दिन के क्लास में हम लोग ने बहुत कुछ सीखा।
ओम शांति।
मैं और मेरा आत्मा,
परमात्मा।
आत्मा जरा शरीर का एक नाम होता है और इस शरीर में रहने वाली जो मैं हूँ वही मैं हूँ, मेरा आत्मा है।
हम्म। हम्म।
और परमात्मा, शिव बाबा, बहुत सारे कुछ हम लोगों ने सीखा।
हम्म। हम्म। हम्म, बाबा मीन्स फादर। हम्म।
फादर ये शरीर।
हम्म। हम्म।
तो दीदी अगले क्लास में फिर हम लोग मिलेंगे और कुछ सीखेंगे।
मिलते हैं, हम्म।
और मैं अपने दर्शकों को ये बताऊंगा कि जो हम लोगों का क्लास चल रहा है ग्लोब टीवी का झारखंड का थ्रू से, प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय का जो भी ज्ञान आप लोग ले रहे हैं, जिस तरह से मेडिटेशन करना हम लोग आज सीखा, तो कुछ समय निकाल कर आप लोग ज़रूर मेडिटेशन करें और हैप्पीनेस का तरफ जो हम ले जाना चाहते हैं आपको, इसीलिए हमने अपना कार्यक्रम का नाम रखा है journey towards happy happy life.
हम्म। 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 हम्म।
तो दोस्तों, आजकल लोगों में हैप्पीनेस तो चला जा रहा है, खासकर पिछले एक साल से हम लोग ये जो कोरोना बीमारी जो आया है इसके चलते परेशान है लोग, भयभीत है, आतंकित है।
काफ़ी दिनों से, हाँ, उससे ज़्यादा ही। हम्म।
तो इस समय बहुत ज़रूरी है हमें ये आत्मबल जगाने के लिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस लाने के लिए मेडिटेशन।
हम्म। हाँ, जगाना,
मेडिटेशन अगर करते हैं, अगर स्पिरिचुअल जर्नी में हम अपने आप को ले जाते हैं तो ज़रूर हम हैप्पीनेस के ओर जाएंगे।
हम्म। हैप्पीनेस आएगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद दीदी, नमस्कार।
आपको भी धन्यवाद, आप सबको नमस्कार, thank you.
फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जर्नी टुवर्ड्स हैप्पी लाइफ। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। आप लोग अपना ख्याल लीजिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।